दोस्तों, जिस तरीके से Supreme Court की दखल अंदाजी देखने को मिल रही है और न्याय के प्रति लोगों को भरोसा दिलाने का काम किया जा रहा है, ये वाकई काबिल तारीफ है। जिस तरीके से Supreme Court अपना काम कर रहा है और लोगों को वो विश्वास दिलाने का काम कर रहा है जो कुछ साल से खोता जा रहा है। ऐसा मैं हर बार आपको कहती हूं और आपको बताती हूं कि इंसाफ की लड़ाई लड़ने के लिए लोगों की जो उम्मीद है वो खत्म होती हुई नजर आ रही है, लेकिन इस उम्मीद को लगातार Supreme Court जो है वो बांधता हुआ नजर आ रहा है। एक बार फिर से Supreme Court ने ये साबित कर दिया है कि Supreme Court से बड़ा सुप्रीम और कोई हो ही नहीं सकता है। एक बार फिर से जजों ने ये बात खुल्लम खुल्ला कहा है कि अगर जब जब गलत होगा, जब जब अन्याय होगा, जब जब नाइंसाफी होगी तो Supreme Court के जज जो हैं वो ऐसे ही इंसाफ को आगे आएंगे। दरअसल दोस्तों, हुआ ये कि इस बार जो है Supreme Court के जज, जजों का एक ऐसा बयान सामने आया है जिसे देखकर लग रहा है कि 2024 का चुनाव जो है वो वाकई, जी हाँ, वाकई मजेदार होने वाला है। विपक्ष की तरफ से हमेशा आरोप लगता है ना कि चुनाव आयोग मुट्ठी में है, मुट्ठी में की, करने की कोशिश करता है BJP. BJP जो है चुनाव आयोग को अपनी हाथ की कठपुतली बना चुका है। चुनाव में दखल अंदाजी देने के लिए जो है BJP हर वो काम करती है जिससे उसको फायदा पहुंच सके और चुनाव आयोग उसके साथ मिल जाती है। ऐसा विपक्षी दलों के नेता बार-बार इल्जाम BJP पर लगाते हैं। लेकिन अब, जी हाँ, अब Supreme Court में जिस तरीके से सुनवाई हुई और सुनवाई के दौरान एक मतलब एक सुनवाई चल रही थी, उस दौरान जज साहब ने जो बात कही है दोस्तों, वो वाकई काबिल तारीफ है। मैं आपको अभी बताना चाहूंगी कि दरअसल पूरा मामला क्या है और इस पूरे मामले पर किस तरीके से जो है प्रतिक्रिया Supreme Court की सामने आई है। Supreme Court ने सीधे और साफ लफ्जों में इस सुनवाई के दौरान कहा है कि आप Supreme Court का जो हक है वो सबसे पहले जान लीजिए कि Supreme Court चाहे तो क्या कर सकता है। Supreme Court ने चुनाव में दखल देने का पूरा हक जो है वो जाहिर किया है कि चुनाव में उन्हें दखल देने का पूरा हक है, ये अंतिम सत्य है। तो Supreme Court ये पूरी बात कहता है कि चुनाव में अगर कोई भी गड़बड़ी होती है, किसी भी तरीके से दखल अंदाजी की जाती है तो वो इसमें बोल सकते हैं, हम आंखें बंद करके नहीं बैठ सकते हैं, ऐसा Supreme Court की तरफ से बयान आया है। दरअसल दोस्तों, Supreme Court ने साफ और सीधे लफ्जों में कहा है कि उसे चुनावी प्रक्रिया में दखल देने का पूरा हक है। एक मामले की सुनवाई के दौरान अदालत ने कहा है कि हम आम तौर पर माना जाता है कि Supreme Court यानी कि शीर्ष अदालत चुनाव या उससे जुड़ी प्रक्रिया में दखल नहीं दे सकता है, उनका दखल नहीं देने का मतलब काम है। चुनाव।
प्रक्रिया में वो जो है दखल अंदाजी नहीं कर सकते हैं, ऐसा मिथ्य लोगों के पास बनाया गया है, लेकिन ये अंतिम सत्य नहीं है। कोर्ट का ने बताया कि दखल कब कब दिया जा सकता है और वो कब कब दखल दे सकते हैं। जस्टिस विक्रमनाथ और जस्टिस असदुद्दीन अमानुल्लाह की बेंच ने कहा है कि अगर कोई अफसर गलत करता दिखे, जी हाँ, अगर कोई अफसर गलत करता दिखता है तो कोर्ट का दायित्व बनता है कि वो ऐसे मामले में फौरन दखल दे। बेंच ने कहा है कि लोकतंत्र को बहाल रखने के लिए सबसे जरूरी प्रक्रिया है चुनाव का। चुनाव के जरिए ही जनप्रतिनिधि चुने जाते हैं, उनके जरिए ही सरकार बनती है जो देश या किसी सूबे को चलाती है। इसलिए Supreme Court का दखल अंदाजी देना जायज है और जब जब गलत होगा तो Supreme Court दखल देने के लिए जो है आगे आएगा। इस बात को एक सुनवाई के दौरान कहा गया है कि उनके जरिए एक सरकार बनती है जो देश या किसी भी सूबे को चलाती है। इस सारे मसले में सबसे अहम चीज जो है वो चुनाव है। चुनाव अगर निष्पक्ष तरीके से होता है तो जनता के जरिए चुना हुआ प्रतिनिधि संसद या विधानसभा में पहुंचता है, लेकिन अगर चुनावी प्रक्रिया को बाधित किया जाता है और चुनावी प्रक्रिया को आधिकारिक स्तर पर प्रभावित करने की कोशिश की जाती है तो कोर्ट मूक दर्शक बना हुआ नहीं रह सकता है। ऐसे में उसे चुनावी प्रक्रिया में हर हाल में दखल देना ही होगा। ये बात कान खोल कर रख लीजिए। Supreme Court ने नेशनल प्रेस कॉन्फ्रेंस के चुनाव चिन्ह से जुड़ी याचिका पर दोस्तों आज सुनवाई की और सुनवाई के दौरान ये तमाम बातें कही है। डबल बेंच ने कहा है कि हल निशान के लिए हकदार बताया था। कोर्ट ने, ने कहा कि ये निशान जो है आवंटित करने का विरोध कर रहे हैं। लद्दाख प्रशासन की याचिका पर ये सुनवाई जो हो रही थी और इस पर याचिका को खारिज कर दी गई और याचिका खारिज करते हुए ये तमाम बातें कही गई और उस पर एक लाख रुपए जुर्माना भी लगाया गया। साथ ही इक्यावन पन्नों के आदेश में Supreme Court ने कहा है कि वो चुनावी प्रक्रिया में भी दखल दे सकते हैं, अगर गलत होगा तो हम इसके लिए आगे आएंगे। इससे पहले भी दोस्तों मैंने आपको Supreme Court से जुड़ी कई मामलों के बारे में जो है बताई है खबरें कि कैसे मणिपुर को लेकर जो है मणिपुर सरकार ने editor of editor guilds of India, माफ कीजिएगा, एडिटर गिल्ड्स ऑफ इंडिया पर मणिपुर सरकार ने एफआईआर दर्ज कर दिया था, जिसके बाद Supreme Court को आगे आकर उस गिरफ्तारी को रोकना पड़ा। इनफैक्ट आज फिर से Supreme Court आगे आकर एडिटर गिल्ड ऑफ इंडिया की जो गिरफ्तारी थी, जो चुनौती फिर से दे दी गई थी, उस पर भी रोक लगा दी गई है। अंतिम जम, अंतरिम जमानत जो है वो Supreme Court से मिल गई है। तो Supreme Court की ये जो पहल है, ये जो न्याय पर लोगों का भरोसा बांधने का जो काम है वो लगातार किया जा रहा है। इससे ऐसा लगता है कि न्याय मांगने वालों को निराश नहीं होना चाहिए। न्याय में भले ही देरी हो रही है, लेकिन पूरी तरीके से, पूरी ईमानदारी के साथ लोगों को न्याय मिल रहा है। दोस्तों, कोर्ट कचहरी के कामों में लगातार डिले तो होता ही रहता है, तारीख पर तारीख पड़ती ही रहती है। ये एक बहुत बड़ा जो है कोर्ट में आपने देखी है कि कोर्ट की कार्रवाई में देखने को मिलता है कि कैसे लोगों को बार-बार बुलाया जाता है, तारीख पर तारीख दी जाती है, चप्पल घिस जाते हैं। लेकिन Supreme Court इन्हीं चीज़ों को ख़त्म करने की कोशिश कर रहा है और सीधे और साफ तौर पर संदेश देने की भी कोशिश कर रहा है कि जो कोई गलत करेगा तो उसके खिलाफ भी चुनाव जो है, अगर चाहे वो चुनाव में हो या फिर इंसान के साथ कोई गलत हो रहा है, तो उसके लिए Supreme Court हमेशा आगे आता रहेगा। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।